नवरात्रि शुरू होने के बाद जैसे कई लोग फास्ट रखते हैं, नवरात्रि के व्रत रखते हैं, तो उनको एनर्जी की भी ज़रूरत होती है। मेरी जो आज की रेसिपी है वो है आलू का हलवा। ये बहुत ही आलू है जो बहुत ही गुणों से भरपूर होता है, इसमें पोटेशियम होता है और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए आलू बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए, खास करके जब हम उबले हुए आलू के अपनी डाइट में लेते हैं। चलिए देखते हैं कि आलू का हलवा कितनी आसानी से घर पर कैसे बनाया जाता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my channel delicious pakwaan. Aloo ka halwa बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 5 बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और इनको उबाल लिया, उबाल कर इनका छिलका भी उतार दिया। अब मैं एक कद्दूकस की हेल्प से इसको सारे जो आलू है इनको एक एक करके कद्दूकस कर लूँगी। और आलू जो अगर चाहे तो आप मैश भी कर सकते हैं, लेकिन अगर हम कद्दूकस करते हैं तो जो इसमें लम्स वगैरह कई बार रह जाते हैं वो सारे निकल जाते हैं। तो इसलिए मैंने जो आलू है सारे अपने कद्दूकस कर लिए। ये आलू अब मैं इसके बाद आलू कद्दूकस करने के बाद एक कढ़ाई पैन मैंने गर्म होने के लिए रखा था, उसमें एक कड़छी है जो मैंने तेल देसी घी लिया और देसी घी गर्म करने के बाद जो हमने आलू है ग्रेट करके रखे थे वो सारे इसमें डाल दूंगी घी में। और अब इसको लगातार स्पैचुला चलाते हुए जो देसी घी है आलू में पूरी तरह मिक्स कर दूंगी। हमने जो मीडियम आंच पे इसको पकाना है। आलू तो ऑलरेडी हमारे पके हुए हैं और लेकिन देसी घी पूरी तरह सारे आलू में रच जाए अच्छी तरह, तो हम स्पैचुला से सारा मिक्स करेंगे और इसको स्टरिंग करते रहेंगे। और जैसे भी हमारा ये घी है हमारा मिक्स हो गया, ये देखो कितना सॉफ्ट आलू है जो हमारा बैटर है, सॉफ्ट पेस्ट सा बनकर तैयार हो गया। अब हम एक गिलास है मैं यहाँ पर दूध लूँगी और उसमें एक गिलास इसमें दूध का मिक्स करूँगी और दूध भी पूरी तरह हम इसके साथ मिक्स करेंगे, आलू के जो मिक्स है सौटे करेंगे और ऐसे ही सौटे करते रहेंगे तब तक करेंगे हम जब तक ये हमारा दूध है पूरी तरह आलूओं में अब्जॉर्ब ना हो जाए और सोक ना हो जाए। जब दूध मिक्स हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर मैं लूँगी एक बॉल कप है चीनी का। चीनी मैंने पाउडर्ड शुगर ली है, पीस ली थी, और आप इस चाहे तो चीनी साबुत भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे पाउडर शुगर ली है। और उसके बाद मैं इसको भी मिक्स कर दूंगी। चीनी और दूध को एक साथ ही पकाऊंगी क्योंकि जो चीनी है वो पानी छोड़ती है। लगातार सौटे करते रहेंगे। अब मैं यहाँ पर 1 टीस्पून है इलायची पाउडर का लूँगी। इलायची पाउडर के साथ जो हमारे हलवे का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे चॉप किए हुए हैं नट्स है, बादाम है, काजू है, वो भी इसमें डाल दूँगी और इनको एक साथ ही सभी चीज़ों को पकाऊंगी। और ऐसे मैंने मीडियम आंच पे इसको लगातार हम जब तक ये थिक ना हो जाए और तब तक इसको सौटे करते रहो।
आलू के हलवे के लिए अब जो बैटर है इसका वो थिक होने लगा है और घी भी सेपरेट होने लगा। जब घी सेपरेट हो जाएगा और पैन साइड्स छोड़ रहे हैं तो हमारा ये आलू का हलवा वो रेडी हो चुका, बनकर तैयार हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर कुछ पिस्ता जो चॉप किए थे वो ऐड किए। उसके बाद मैं यहाँ पर काजू है और ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो अपनी चॉइस के कोई भी नट्स हैं इसमें ऐड कर सकते हैं या स्किप कर सकते हैं। ये आलू का जो हलवा है खास करके नवरात्रि के व्रत में बहुत ही गुणों से भरपूर है। हेल्दी डाइट है, एनर्जी देता आलू में। उबला हुआ आलू उसमें बहुत ही जल्दी भूख नहीं लगती अगर आप इसको डाइट में लेते हो, क्योंकि इसमें पोटाशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, फाइबर होता है, विटामिन सी, B6 होता है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना, मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching this video.